नमस्कार दर्शकों, Vastu से संबंधित अनुभूत जानकारी के लिए मेरे YouTube channel Vastu Simplified को सब्सक्राइब करना न भूलें।
नमस्कार दर्शकों, मेरे YouTube channel Vastu Simplified में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज फिर मैं आपके सामने एक नया वीडियो लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। मैं Ummed Dugar. आज मैं आपको बताऊंगा कि काले घोड़े की नाल का घर पे, दुकान पे, ऑफिस पे लगाने से क्या प्रभाव होता है, क्योंकि jyotish Shastra में काले घोड़े में शनि का प्रभाव माना गया है। काले घोड़े के पैरों में शनि का प्रभाव माना गया है और शनि वैसे न्याय के देवता हैं। किसी भी प्रकार की समस्या, दृष्टि दोष, नज़र, सब के लिए प्राचीन समय से ही लोग अपने दहलीज पे या ऊपर काले घोड़े की नाल लगाते आए हैं। तो मैं आपको आज बताना चाहता हूँ कि मेन गेट पर, यानी मुख्य प्रवेश द्वार मेन गेट, उस पर काले घोड़े की नाल लगाने से बुरी आत्माओं का प्रवेश, नज़र, दृष्टि दोष, इन सब से बचाव होता है। नंबर दो, हाथ में मिडल फिंगर में जो सबसे बड़ी अंगुली है, उसमें अगर काले घोड़े की नाल की अंगूठी बेजोड़, बीच में जुड़ी नहीं होनी चाहिए, तो उससे उसका शनि अगर नीच का है, खराब है, तो पावर में आ जाएगा और शनि उसकी सफलता में साथ-साथ चलता रहेगा। यानी शनि का प्रभाव अपने आप ही शुभ फल देना शुरू कर देगा। अनाज कई बार होता है कि जैसे घर में साल भर तक अनाज इकट्ठा कर कर रखते हैं, चावल है, गेहूं है, बाजरा है, उसमें अगर इस नाल को लपेटकर काले कपड़े में रख दें तो कहते हैं अन्न की बहुत बरकत होती है, यानी उसमें अन्न की कभी कमी नहीं होती। पॉजिटिव एनर्जी, Vastu Shastra में कहा गया है कि काले घोड़े की नाल पॉजिटिव एनर्जी को बढ़ाता है और नेगेटिव एनर्जी को कम करता है। कभी-कभी फाइनेंशियल लॉस होता है, पैसे की तंगी आती है, पैसे की बरकत नहीं होती, उसके लिए भी काले घोड़े की नाल को काले कपड़े में बांधकर तिजोरी में अगर हम रख देते हैं तो भी हमको आर्थिक दृष्टि से फायदा मिलना शुरू होता है।
ऑफिस की जहां हम बैठते हैं उसकी टेबल की दराज में, यानी ऑफिस के टेबल की दराज में भी अगर काले घोड़े की नाल रखी जाती है तो उसके डिसीजन पावर में, यानी शनि न्याय के, न्याय के देवता हैं, दूध का दूध पानी का पानी करते हैं, तो उसका डिसीजन पावर बहुत ही उच्चतम हो जाएगा और इमीडिएट वो अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर देगा। ग्रह बाधा दूर करने के लिए, यानी शनि ग्रह या कोई भी ग्रह हो, ग्रह बाधा दूर करने के लिए भी काले घोड़े की नाल को मुख्य प्रवेश द्वार पर लगाया जाता है। यानी काले घोड़े की नाल का बहुत उपयोग है। सबसे पहले मैं अब आपको ये बताऊंगा कि नाल यानी horse shoe, black horse shoe, इसको लगाना चाहिए सैटरडे को। लगाएं कैसे, देखिए मैं आपको बताता हूं कि हमेशा काले घोड़े की नाल का जोड़ा ही लगाना चाहिए और लगाएं ऐसे जैसे एक यू और उसके बगल में एक यू और लिख दिया जैसे डब्लू, इस टाइप से लगाना चाहिए। और इसमें भी अगर थोड़ा और ध्यान रख लें तो पीछे की पैर का हॉर्सशू या नाल थोड़ी सी नीचे कर दे और आगे की पैर का थोड़ा सा ऊपर कर दे। पहचान यह है पीछे की पैर की कौन सी होती है आपको तो नहीं पता लगेगा ना, तो पीछे की पैर की जो नाल होगी उसमें ये हुक होगा, ये हुक देखिए दिख रहा होगा आपको, ये हुक ये आगे की नाल में नहीं होगा। तो ये पहचान है, यानी डब्लू के आकार में आप चौखट पर इसको लगाइए। इसके बाद में अगर संभव हो तो ओम सम शनैश्चराय नमः एक माला इस मंत्र की, क्योंकि ये शनि का मंत्र है, पढ़ लीजिए तो भी आपको बहुत फायदा मिलेगा। अब घोड़ा, आपको पता है घोड़ा कभी थकता नहीं है, घोड़े में बहुत ताकत है, 100 200 500 किलोमीटर घोड़ा दौड़ जाए तो भी वो थकेगा नहीं। दूसरा रहस्य और है घोड़े में कि घोड़ा अक्सर कभी बैठता नहीं है, <coughs> खड़ा ही रहता है, खड़ा ही सोता है, कभी कभार ओकेजनली अपवाद एक अलग चीज है। तीसरी चीज, जैसे मैंने आपको पहले कहा, घोड़ा न्याय, शनि न्याय के देवता हैं और घोड़ा शनि का अत्यंत प्रिय है, इसलिए मकान में, दुकान में, ऑफिस में, फैक्ट्री में और जिनके मशीनों से संबंधित काम हो उनको तो निश्चित रूप से शनिवार के दिन शाम के समय इसको लगाना चाहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।